प्रिय विद्यार्थियों, मैं Megha Gupta, सहायक आचार्य संस्कृत, राजकीय महाविद्यालय बूंदी। आज की कक्षा में हम महाकवि भारवि कृत किरातार्जुनीयम् महाकाव्य के प्रथम सर्ग के अंतर्गत सत्तरवें श्लोक का अध्ययन करेंगे। प्रस्तुत पद्य में वनेचर दुर्योधन के जन कल्याणकारी कार्यों के विषय में महाराज युधिष्ठिर से निवेदन करते हुए कहता है, सुखेन लभ्या ददत कृषिवले रकृष्टपच्या इव सस्य संपद। वितन्वति क्षेममदेव मातृकाश्चिराय तस्मिन् कुरवश्चकासति। अन्वय है इसका, तस्मिन् चिराय क्षेमं वितन्वति अदेव मातृकाः कुरवः कृषिवलै अकृष्टपच्या इव सुखेन लभ्या शस्य संपदः ददतः चकासति। तस्मिन् उसके, सर्वनाम शब्द है, दुर्योधन के लिए आया है। तस्मिन् यानी उस दुर्योधन के, चिराय ये अव्यय शब्द है, इसका अर्थ होता है चिरकाल तक, दीर्घकाल तक, लंबे समय तक। क्षेमम क्षयति अशुभम, इस अर्थ में क्षी धातु से मन प्रत्यय होकर द्वितीय विभक्ति एक वचन में क्षेमम शब्द बनता है। इसका अर्थ होता है कुशलता, शुभ, कल्याण, प्रसन्नता, आनंद। वितन्वती विसर्ग पूर्वक तनु विस्तारे, इस अर्थ में तनु धातु से क्षत्रिय प्रत्यय होकर वितन्वत शब्द बनता है और इसकी सप्तमी विभक्ति एक वचन का रूप है वितन्वती। यहाँ पर तस्मिन और वितन्वती दोनों ही सप्तम्यंत पद है और इनमें यस्य च भावेन भाव लक्षणम सूत्र से सप्तमी विभक्ति प्रयुक्त हुई है। तस्मिन उस दुर्योधन के चिराय चिरकाल तक क्षेमम वितन्वती कल्याण का विस्तार करने पर अदेव मातृका कुरवः, अदेव मातृका देवः माता येषाम देव मातृका न देव मातृका इति अदेव मातृका, न तत्पुरुष समास हो रहा है। देव का अर्थ है यहाँ पर पर्जन्य, मेघ। देव मातृक वृष्टि के जल पर अवलंबित रहने वाले प्रदेश को देवमातृक प्रदेश कहा जाता है और अदेवमातृक प्रदेश का अर्थ होता है वर्षा के जल पर निर्भर न रहने वाले प्रदेश।
यहाँ पर अदेव मातृका यह कुरुवः का विशेषण है। दुर्योधन दीर्घ काल से कुरु राज्य में कुएँ, नहर, जलाशय, तड़ाग, बावड़ी आदि सिंचाई के साधनों का निर्माण करा रहा है। फलतः कुरु जनपद कृषि क्षेत्रों में सिंचाई हेतु वर्षा जल पर निर्भर नहीं है। अतः अदेव मातृका कुरुवः का समुचित विशेषण है। कुरुवः कुरुणाम निवासः कुरुवः तस्य निवासः, इस सूत्र से यहाँ पर कुरु शब्द से अण प्रत्यय होता है और जनपदे लुप इस सूत्र से कुरु से परे अण प्रत्यय का लोप हो जाता है और देशवाचक शब्द नित्य बहुवचन में होते हैं, अतः प्रथमा विभक्ति कुरु शब्द की प्रथमा विभक्ति बहुवचन का रूप है कुरुवः। कुरुवः का अर्थ है कुरु जनपद, कुरु प्रदेश। कृषि वलय, कृषि अस्ति येषाम् इति कृषिवलाः तै कृषिवलै। कृषि शब्द से वलज प्रत्यय होकर तृतीय विभक्ति बहुवचन में कृषि वलय शब्द बनता है। कृषि वलय का अर्थ है किसानों के द्वारा। कृषि वल का अर्थ होता है किसान। किसानों के द्वारा अकृष्ट पच्चा, कृष्टेन पच्यन्ते इति कृष्टपच्चा, न कृष्टपच्चा इति अकृष्टपच्चा। कृष्ट, कृष्ण धातु से त प्रत्यय होकर कृष्ट बनता है और पच धातु से क्या प्रत्यय होकर पच्य बनता है। अकृष्ट पच्चा का अर्थ होता है बिना जोते ही पकने वाली। सिंचाई के साधनों की पर्याप्त मात्रा में उपलब्धता से लोगों को फसल इतनी आसानी से मिल जाती है कि वह अकृष्ट पच्चा सी प्रतीत होती है। अकृष्ट पच्चा इव, इसका अर्थ है मानो बिना जोते ही पकने वाली। अतः सुखेन लभ्या, सुखेन सुखपूर्वक सरलता से अनायास ही लभ्या लब्धुम शक्या, इस अर्थ में लभ धातु से यत प्रत्यय होकर लभ्य बनता है। सुखेन लभ्या सुखपूर्वक प्राप्त की जाने वाली। यहाँ प्रकृति प्रकृत्यादिभ्य उपसंख्यानम सूत्र से सुख शब्द में तृतीया विभक्ति हुई है। सुखेन लभ्या सुखपूर्वक प्राप्त की जाने वाली। ये सस्य संपद का विशेषण है। सस्य संपदः, सस्यानि एव संपदः सस्य संपदः।
सस्य, सस धातु से यत प्रत्यय होकर सस्य बनता है। सस्य का अर्थ होता है अन्न, धान्य, अनाज। और संपदः सम उपसर्ग पूर्वक पद धातु से किप प्रत्यय होकर संपद शब्द बनता है। सस्य संपदा का अर्थ है अन्न रूप संपत्तियों को, धान्य समृद्धि को। ददतः क्षत्रि प्रत्यांत धा धातु से प्रथमा विभक्ति बहुवचन में दधतः शब्द बनता है। इसका अर्थ होता है धारण करता हुआ। चकासति, चकास शोभने इस अर्थ में चकास धातु से लट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन का रूप है चकासति। चकासति का अर्थ है शोभायमान हो रहा है। तस्मिन उस दुर्योधन के चिराय चिरकाल तक क्षेमं वितन्वती कल्याण का विस्तार करने पर अदेव मातृका कुरवः, अदेव मातृका वर्षा पर निर्भर न रहने वाला कुरवः कुरु प्रदेश कृषि वलय किसानों द्वारा अकृष्ट पच्चा इव, इव मानो अकृष्ट पच्चा बिना जोते ही पकने वाली सुखेन लभ्या, अतएव सुख से प्राप्त की जाने वाली सस्य संपदः अन्न रूपी संपत्तियों को ददतः धारण करता हुआ चकासति शोभायमान हो रहा है। यहाँ पर चकासति क्रियापद है, कुरवः करता है और शस्य संपदः कर्म है। कुरवः का विशेषण है अदेव मातृका और शस्य संपदः का विशेषण है सुखेन लभ्या अकृष्टपच्या। कुल्यादि पूर्त कार्यों के प्रवर्तक दुर्योधन के राज्य में अन्न समृद्धि का कारण सिंचाई की समुचित व्यवस्था है। धान्य समृद्धि के कारण प्रजाजन सुखी है, संतुष्ट है। प्रजाजनों का संतोष राज्य स्थैर्य का हेतु है। अतः दुर्योधन दुह साध्य है। इस गंभीर अर्थ को कवि ने बड़ी कुशलता से गुप्तचर के मुख से प्रतिध्वनित किया है। अकृष्टपच्चा इव यहाँ पर उत्प्रेक्षा अलंकार है। कुछ विद्वान यहाँ उपमा अलंकार भी मानते हैं। प्रस्तुत पद्य वंशस्थ छंद में निबद्ध है, जिसका लक्षण है जतौ तु वंशस्थ मुदीरितम जरौ। इति शुभम।